इस video में हम HCF निकालना सीख रहे हैं। बिल्कुल आसान तरीका रहने वाला है, एक बार समझना उसके बाद किसी भी संख्या का आप HCF निकाल पाएंगे। तो करना क्या है, हमें इनके अभाज्य गुणनखंड करने हैं। अभाज्य गुणनखंड का मतलब क्या होता है, प्राइम फैक्टर का किसी भी संख्या को अपने प्राइम नंबर के मल्टीप्लाई के रूप में लिखना। ये प्राइम नंबर कौन से रहते हैं, दो, तीन, पाँच, सात। सर्वप्रथम इसमें दो का भाग दो बार, पाँच बार और पाँच बार। फिर इसमें हमने देखा तो दो का भाग नहीं जा रहा है लेकिन तीन का भाग जा रहा है, कितना, आठ बार और पाँच थ्री पंद्रह। इसमें फिर आपका पाँच का भाग जा रहा है एक बार और सात बार। फिर सत्रह में सत्रह का भाग जा रहा है एक बार। ठीक है, भाग करने में समस्या है तो यहाँ साइड में लिखकर अपना भाग दे सकते हैं, जैसे दो का भाग दिया, ठीक है, तो इसमें दो का भाग दिया, कितनी बार गया, चार बार और छः बार। फिर इसमें दो का भाग दो बार और तीन बार, कितना गया, तेईस। तेईस में हमने देखा तो एक प्राइम नंबर, आगे प्राइम नंबर कौन आएगा, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, उनतीस। तेईस एक प्राइम नंबर, प्राइम नंबर यानी खुद से ही डिवाइड करना हो गया एक बार। ठीक है, तो पाँच सौ दस के गुणनखंड क्या आ गया आपके पास, दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सत्रह। नाइन्टी टू के फैक्टर के आगे दो गुणा दो गुणा तेईस। अब मैं यहाँ पर आपको एक ट्रिक बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर HCF में क्या करते हैं, अपना उभयनिष्ठ गुणनखंड लेते हैं, यानी कॉमन फैक्टर लेते हैं। इसको कैसे याद रखेंगे, इसका फुल फॉर्म याद कर लो, क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी HCF यानी कॉमन फैक्टर लेना, ऐसा फैक्टर जो यहाँ भी है यहाँ भी है, कौन है, दो। ठीक है, ये कम से कम कहाँ आया हुआ है, कम से कम कितनी बार आया हुआ है, एक बार आया हुआ है, तो इसको कितना बार लिया, एक बार, यानी क्या लेना होता है, इसका न्यूनतम घात लेना होता है। न्यूनतम घात यानी कम से कम, कम से कम कितनी बार आया हुआ है, कम से कम एक बार आया हुआ है। ठीक है, इसमें क्या लिया हमने, उभयनिष्ठ गुणनखंड लिया, कॉमन फैक्टर लिया। LCM में इसको सिंपल करने के लिए ऐसे समझ सकते हैं, यहाँ भी है यहाँ भी है, काट दिया एक बार यहाँ लिख दिया, तो ऐसे और सिंपल हो जाएगा। ठीक है, LCM में क्या लेना है, सभी फैक्टर लेने हैं, तो और ध्यान क्या रखना है, जैसे दो है, दो यहाँ भी है, दो यहाँ भी है, ये तो कम से कम बोला, ये क्या बोल रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा, यानी इसमें क्या लेंगे हम, अपना अधिकतम घात लेंगे। क्या लेंगे, अधिकतम घात लेना है।
ठीक है, तो दो यहाँ भी है, दो यहाँ भी है। ये ज़्यादा से ज़्यादा बार कितनी बार आया हुआ है, ये इसको उल्टा चल रहा है, ऐसे समझ सकते हैं रिलेट करके। दो बार आया हुआ है, तो ये आपका दो हो गया। उसके बाद तीन एक बार है, पाँच एक बार है, सत्रह आपका एक बार है और तेईस एक बार है। अब इनका हमने सबका गुणा कर देना है। ठीक है, तो हमने सबका गुणा किया तो कितना आ गया आपका, ये आ गया तेईस हज़ार चार सौ साठ। ओके, आसान है।